हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम आपका फिफ्थ चैप्टर जो है कम लेट्स प्ले गेम, उसकी जो बुक एक्सरसाइज है वो कंप्लीट करेंगे। इसका फर्स्ट जो क्वेश्चन है आपका क्या है, name any five indoor and five outdoor games. अब आपको इसमें पाँच तो इंडोर गेम्स के नेम राइट करने हैं और पाँच ही आउटडोर गेम्स के। अब मैंने आपसे बताया था कि इंडोर गेम्स कौन से होते हैं। इंडोर गेम्स वो होते हैं जो आप अपने घर के अंदर, अपने घर की बाउंड्री के अंदर खेलते हैं, वो कौन से होते हैं, हमारे इंडोर गेम्स होते हैं। और जो आप घर के बाहर खेलते हैं, बड़े फील्ड में खेलते हैं खुले आसमान के नीचे, तो वो कौन से गेम होते हैं, हमारे आउटडोर गेम्स होते हैं। अब हम देखते हैं कि पांच ऐसे कौन से गेम हैं जो हम घर के अंदर खेल सकते हैं। जैसे कि आपका क्या हुआ, एक लूडो है, चेस है, कैरम है, बिलियर्ड्स है, टेबल टेनिस है, ये सब आपके क्या है, इंडोर गेम्स होते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि आउटडोर गेम्स में आप क्या-क्या गेम्स हैं जो आप बाहर खेलते हैं। हॉकी है, क्रिकेट है, फुटबॉल है, वॉलीबॉल है, बैडमिंटन है, ये सब कौन से गेम हैं हमारे जो हम बाहर खेलते हैं, आउटडोर गेम्स कहलाते हैं। जो ये आपको लर्न रख, करने हैं कि आपके इंडोर गेम्स कौन से होते हैं और आउटडोर गेम्स कौन से होते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं write about the exercise and physical stunt show in your village fair. अब आपको बताना है कि आपके गांव के मेले में आपके कौन सी एक्सरसाइज और फिजिकल स्टंट शो किए जाते हैं, उसके बारे में आपको बताना है। The exercise and physical stunt show in our village fair कौन कौन से range from three legged race, three legged race, lemon spoon race है, सैक रेस है, ये सब उसमें शो की गई थी। और कुछ सर्कसेज के प्रोग्राम्स जो होते हैं वो भी वहाँ पर किए गए थे, जैसे कि टाइट रोप जो होती है, एक रस्सी मतलब दूसरे सिरे से बांध देते हैं, उसके ऊपर चलते हैं, बैलेंसिंग एक्ट और कैसे बैलेंस करते हैं उसके बारे में उस वो सब हमने अपने गांव के मेले में देखा था। इस टाइप से आप इसमें राइट करेंगे। नेक्स्ट है आपका what are the advantage of yoga, write them down. आपको बताना है कि योगा के एडवांटेज क्या होते हैं, उनको आपको नीचे लिखना है। अब आपको पता है कि योगा हमारे शरीर के लिए कितने महत्वपूर्ण है। मैंने आपसे चैप्टर में बताया था कि योगा से हमारी बॉडी जो होती है वो स्ट्रॉन्ग, हेल्दी एंड ब्यूटीफुल बनती है। इसमें हमने राइट किया है कि yoga make our body strong, healthy and beautiful, यानी कि योगा से हमारा शरीर जो है स्वस्थ और मजबूत और सुंदर बनता है। योगा इज़ हेल्पफुल, योगा हमारे साथ हम, हम किस किस में हेल्पफुल होता है हमारे लिए, for physical, mental, intellectual and spiritual development, यानी कि हमारे बौद्धिक, मानसिक, शारीरिक विकास के लिए भी सहायक होता है। What task can be perform by blowing, write them down. आपको क्या बताना है कि ऐसे कौन से टास्क हैं जो आप ब्लोविंग से परफॉर्म कर सकते हैं। देखते हैं कि पहले सबसे पहले तो मैं आपको बता देती हूँ कि ब्लोविंग क्या होता है। Blowing is the sound of any weapons यानी कि किसी भी वेपन्स की कोई साउंड हो, की जो आवाज़ होती है वो ब्लोविंग से होती है। और gas issuing from a vent under pressure and rear tyre include blow out, यानी कि जैसे आपके टायर्स वगैरह होते हैं उसमें इंक्लूड किया किया जाता है उसको, एक गैस की तरह होती है। ब्लोविंग मतलब हमारे जो एक प्रेशर वाली जो गैस बोलते हैं उसको ब्लोविंग कहा जाता है। जैसे कि आप फूंक मारना जैसे बोलते हैं मुंह से, उसको भी हम ब्लोविंग बोलते हैं। नेक्स्ट हम आपको बता सकते हैं कि इससे कौन-कौन से टास्क हैं जो हम परफॉर्म करते हैं। कुछ आपके म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं वो भी हम किससे, ब्लोविंग से प्ले होते हैं। जैसे आपकी फ्लूट है, बैंड है, ये सब किससे आप बजाते हैं, यानी कि आपके ब्लोविंग से ही इनको, इनसे साउंड आ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम चलते हैं। फिफ्थ इसमें दिया हुआ है फिल इन द ब्लैंक्स है, Bhakti Sharma is swimming, Sachin Tendulkar in cricket. यानी कि इनमें क्या दिया हुआ है कि ये जो है इनके स्पोर्ट्स जिससे रिलेटेड हैं उनके नेम दिए हुए हैं, आर फेमस स्पोर्ट्स पर्सन, ये दोनों जो हैं फेमस स्पोर्ट्स पर्सन हैं। अब आपको पता होना चाहिए कि भक्ति शर्मा किससे रिलेटेड है, स्विमिंग से, और सचिन तेंदुलकर किससे रिलेटेड है, क्रिकेट से। तो आपको सही से ही इसमें राइट करना है। नेक्स्ट है हमारा एग्जामिनेशन टाइप क्वेश्चंस हैं आपके। अब आपको देखना है कि which of the following is a group of outdoor games. इसमें आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ग्रुप है जो आउटडोर गेम्स का ही है। अब आप देख सकते हैं चेस जिसमें आ गया वो समझ लो कि नहीं होगा। क्यों? क्योंकि चेस जो है हमारा क्या है, इंडोर गेम्स है, इसमें कबड्डी रेसलिंग दिया हुआ है, नो। अब सेकंड देखते हैं, सेकंड में भी हमारा चेस आ गया तो सेकंड भी नहीं हो सकता, दोनों पे क्रॉस। अब थर्ड देखते हैं हॉकी, रेसलिंग, कबड्डी। अब इसमें तीनों ही गेम जो हैं वो कैसे हैं, हमारे आउटडोर गेम्स हैं जो बाहर खेले जाते हैं। फोर्थ भी देख सकते हैं आप, फोर्थ में क्या आ गया, चेस आ गया, तो ये भी आपका क्या हुआ, ये भी ग्रुप में नहीं आएगा क्योंकि इसमें वन जो है अलग हो गया, यानी कि ये इंडोर गेम्स हुआ और ये आउटडोर गेम्स हुए। ठीक है, तो इसमें हमारा कौन सा राइट होगा, सी वाला जो है हमारा क्या होगा इसमें, सही जो है सी वाला है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हुआ, सी, हॉकी, रेसलिंग और kabaddi. Okay dear students, next है हमारा सेकंड जो क्वेश्चन है, which of these is a group of indoor games. अब इस ग्रुप में आपको बताना है कि कौन से इंडोर गेम्स हैं, मतलब ग्रुप देखना है और इसमें देखना है कि कौन से इंडोर गेम्स हैं। फर्स्ट है हमारा चेस, कबड्डी, हॉकी। अब इनमें देखते हैं कि कबड्डी और हॉकी कौन से हुए, हमारे आउटडोर गेम्स हुए, तो ये तो नहीं हो सकता। नेक्स्ट है सेकंड में देख लो, फर्स्ट ही क्रिकेट दे दिया, फुटबॉल दे दिया और रनिंग दे दिया, ये भी हमारे क्या हुए, आउटडोर गेम्स हुए, तो ये भी हमारा नहीं हो सकता। थर्ड देखते हैं, इसमें चेस क्या होता है, इंडोर गेम्स, कैरम क्या होता है, इंडोर गेम्स, बिलियर्ड्स क्या होता है, इंडोर गेम्स। तो ये क्या हुए हमारे इसमें क्या आ जाएगा आंसर इसका? राइट क्या होगा? सी। नेक्स्ट जो है हमारा snake and ladder, long jump जो होता है वो हमारा इंडोर गेम्स में नहीं आता। टेबल टेनिस ये सब क्या है इंडोर गेम्स में आएंगे, लेकिन लॉन्ग जंप नहीं आएगा। तो हमारा इसमें करेक्ट आंसर क्या हुआ? सी, जिसमें कौन कौन से हैं? चेस है, कैरम है, बिलियर्ड्स है। तो आंसर हमारा राइट कर देंगे हम C. Okay dear students, next है हमारा which of these is a traditional games group of Rajasthan. यानी कि राजस्थान के जो ट्रेडिशनल गेम्स हैं उनका एक ग्रुप दिया हुआ है आपको, तो आपको बताना है कि कौन कौन से हैं। अब हमें देखना है, फर्स्ट ही है हमारा मर्दारी, सिटोलिया, गिल्ली डंडा, ठीक है, यही फर्स्ट ही हमारा राइट हो सकता है। अभी पहले आप नेक्स्ट ऑप्शन भी देखेंगे। सेकंड है हमारा चेस, चेस तो नहीं होगा। सी वाला जो ऑप्शन है हमारा टेबल टेनिस आ गया इसमें, तो ये भी नहीं होगा। और डी जो है इसमें बैडमिंटन, हॉकी, आर्चरी, ये तो नहीं होगा बिल्कुल भी। तो आप क्या करेंगे, फर्स्ट वाला जो है हमारा, इसमें क्या जाएगा हमारा आंसर, फर्स्ट वाला जो है ए जो है हमारा आंसर करेक्ट है, मर्दारी, सिटोलिया और गिल्ली डंडा, ये आपके ट्रेडिशनल गेम है राजस्थान के, तो इसका आंसर ए टिक कर देंगे हम। नेक्स्ट है हमारा which of these is a traditional indoor game group of Rajasthan. अब आपको उसमें एक चीज़ और दे दी कि आपको बताना है कि वो ट्रेडिशनल इंडोर गेम्स, यानी कि वो इंडोर भी होने चाहिए, घर के अंदर खेले जाने वाले भी होने चाहिए, राजस्थान के ही ट्रेडिशनल गेम्स हैं जो। अब फर्स्ट इसमें क्या दिया, चार मार, चौपड़, सिंह बकरी, ठीक है, फर्स्ट ही इसमें राइट होगा। सेकंड हमारा है kite flying, chopper, archery, no, ये हमारा इंडोर गेम्स में नहीं आएगा। सी है हॉकी, रेसलिंग, बैडमिंटन, ये बिल्कुल भी नहीं। तो हम क्या देखेंगे इसमें कि जो हमारे घर के अंदर खेले जाने वाले गेम्स हैं उसमें फर्स्ट ही ऑप्शन आपका सही है, क्या है, चार मार, चौपर और सिंह बकरी। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो चलते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आपको क्या करना है, out of the following which is the correct match of the sport and the sports person associated with it. यानी कि आपको इसमें क्या देखना है कि कौन सा जो स्पोर्ट्स पर्सन के नेम दिए हुए हैं उनका कौन सा गेम होता है, गेम से वो रिलेटेड हैं, वो आपको पता होना चाहिए कि इसमें कौन से करेक्ट ऑप्शंस हैं। फर्स्ट हम देखते हैं भक्ति शर्मा, स्विमिंग, यस भक्ति शर्मा जो है वो स्विमिंग से रिलेटेड है। लिम्बाराम क्रिकेट, नो, ये हमारा रॉन्ग हुआ। सी है मैरी कॉम आर्चे, नो, ये हमारा क्या हुआ, रॉन्ग हुआ। डी क्या है, सचिन तेंदुलकर क्रिकेट, यानी कि हमारा ए और डी जो है वो सही है और बाकी जो दोनों हैं वो हमारे रॉन्ग हैं। तो इसमें हम क्या राइट करेंगे, ए के सामने जो है टिक करेंगे, क्योंकि भक्ति शर्मा जो किससे रिलेटेड है, स्विमिंग से, और सचिन तेंदुलकर किससे रिलेटेड हैं, क्रिकेट से। तो हमारे किसमें दो ऑप्शन जो हैं वो करेक्ट है। नेक्स्ट है हमारा prepare a list of yogasana which can be perform by student. मतलब आपको एक लिस्ट बनानी है योगा जो आसन होते हैं योग के, कि जो आप स्टूडेंट के द्वारा परफॉर्म करा सकते हैं।
अब इसमें देख सकते हैं क्या कौन कौन से ऐसे ताड़ासन है, पद्मासन है, पवन मुक्तासन है, सूर्य नमस्कार है, ये सब हमारे क्या हैं, हम जो स्टूडेंट से करा सकते हैं वो सब योगासन हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे योगासन हैं जो स्टूडेंट्स के द्वारा कराए जा सकते हैं। इसमें आप फोर ही राइट कर सकते हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, ये जो है आपका चैप्टर कंप्लीट। इसके बाद आपको क्या करना है, इस चैप्टर की बुक एक्सरसाइज जो मैंने आज आपसे कराई वो आपको अपनी बुक में, सॉरी नोटबुक में राइट करनी है और उसके बाद एक एक क्वेश्चन जो है आपका उसे ध्यान से पढ़कर लर्न करना है। Okay dear students, thanks.